Videos देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
भारत में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए प्रधानमंत्री narendra modi ने चौबीस मार्च को लॉकडाउन का ऐलान किया था। पूरे देश में दो महीने तक लॉकडाउन लागू रहा, लेकिन देश की अर्थव्यवस्था को ध्यान में रखते हुए दो महीने कड़े लॉकडाउन के बाद सरकार ने ढील का ऐलान किया। इस ऐलान के बाद से देश में कोरोना वायरस का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। तो आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में लॉकडाउन में ढील मिलने के बाद से किस प्रकार कोरोना का प्रकोप बढ़ा है। भारत में कोरोना वायरस के मामले पूरे मई के महीने में करीब डेढ़ लाख सामने आए थे, जबकि मई में लॉकडाउन चार पॉइंट ज़ीरो लागू था। वहीं लॉकडाउन में छूट मिलने के बाद कोरोना वायरस के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हुई है। जून महीने के शुरुआती नौ दिनों में ही अब तक चौरासी हजार नए मामले सामने आ चुके हैं। यही नहीं, भारत में कोरोना से मरने वालों की संख्या में भी तेजी से बढ़ोतरी हुई है। मई महीने में देश भर में कुल चार हजार दो सौ चौवन लोगों की जान गई थी, जबकि पिछले नौ दिनों में ही दो हजार तीन सौ ग्यारह से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। बता दें कि इसके बावजूद भारत में कुछ ऐसे राज्य भी हैं जहां कोरोना वायरस से अभी तक किसी की मौत नहीं हुई है। इनमें गोवा, मणिपुर, पुडुचेरी, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दादर और नगर हवेली, दमन एंड दीव, वहीं तीन राज्यों लद्दाख, मेघालय, त्रिपुरा में एक एक केस सामने आए हैं, जबकि आंकड़ों के अनुसार अब तक लक्षद्वीप ही एकमात्र राज्य है जहां कोरोना का एक भी केस सामने नहीं आया है। राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र में पिछले करीब तीन हफ्ते से हर रोज दो हज़ार से ज़्यादा नए मामले दर्ज हो रहे हैं। वहीं दिल्ली में भी कोरोना के लगातार एक हज़ार से ज़्यादा केस आ रहे हैं। आंकड़ों के लिहाज से बात की जाए तो संक्रमण में भारत के केसों में तीस फीसदी हिस्सा महाराष्ट्र का ही है। मौत में भी महाराष्ट्र की देश में अड़तीस फीसदी की हिस्सेदारी है। अकेले मुंबई में ही इस वक्त इक्यावन हजार से ज़्यादा केस दर्ज हो चुके हैं, जो कि अन्य किसी भी राज्य से कहीं ज़्यादा है। उदाहरण के तौर पर आपको बता दें कि दूसरे नंबर पर स्थित तमिलनाडु में अभी चौंतीस हजार नौ सौ चौदह केस हैं और तीन सौ सात की मौत हो चुकी है। यह भारत में संक्रमण के कुल मामलों का पंद्रह फीसदी है। तीसरे नंबर पर स्थित दिल्ली में इस वक्त इकतीस हजार तीन सौ नौ केस हैं। हालांकि यहाँ नौ सौ पाँच लोगों की जान गई है, जो कि देश में हुई मौतों का ग्यारह फीसदी हिस्सा है। तो ये थी देश में बढ़ते कोरोना के प्रकोप पर हमारी रिपोर्ट। आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।